पिछले तीन वीडियो में हमने टिंकरकैड में सर्किट सिमुलेशन बनाए। अब वास्तविक दुनिया में कुछ सर्किट बनाते हैं। सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले आपको ऊर्जा का स्रोत चाहिए। यहाँ हम दो रिचार्जेबल बैटरी इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रत्येक रिचार्जेबल बैटरी 1.2 वोल्ट की है तो ये बैटरी पैक 2.4 वोल्ट का हुआ। इस बैटरी पैक में दो टर्मिनल है, एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल। यह नियम नहीं है, लेकिन आमतौर पर पॉजिटिव टर्मिनल का तार लाल होता है और नेगेटिव टर्मिनल का तार काला। हमने अपने बैटरी पैक के पॉजिटिव और नेगेटिव तारों के एक सिरे पर एलिगेटर क्लिप लगा दिया है। एलिगेटर क्लिप छोटे बच्चों के लिए कनेक्शन बनाना आसान कर देता है। यहाँ हमारे पास कुछ कंपोनेंट्स हैं और हम इन कंपोनेंट्स का उपयोग कुछ सर्किट बनाने के लिए करेंगे। हम पहला कंपोनेंट लेते हैं, एक बल्ब। हमने इस बल्ब को एक लकड़ी के ब्लॉक पर स्क्रू से लगाया है और बल्ब के दो टर्मिनल्स को तार द्वारा कीलों से कनेक्ट किया है। ये कीले एलिगेटर क्लिप को जोड़ना आसान बनाते हैं। बिजली के महँगे किट खरीदने के बजाय सर्किट सीखने का यह एक सस्ता तरीका है। इस बल्ब और बैटरी पैक का उपयोग करके हम पहला सर्किट बनाते हैं। बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से तार बल्ब के किसी भी एक टर्मिनल से जोड़ें। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से तार बल्ब के दूसरे टर्मिनल से जोड़ें। वाह, हमारा बल्ब जलने लगा। इस सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स बैटरी से निकलकर बल्ब के एक टर्मिनल से बल्ब के अंदर के फिलामेंट में जाते हैं और बल्ब के दूसरे टर्मिनल से निकलकर बैटरी में वापस आ जाते हैं। इस तरह सर्किट कंप्लीट हो जाता है। फ्लोइंग इलेक्ट्रॉन्स बल्ब के फिलामेंट को गर्म कर देते हैं और गर्म होने के कारण फिलामेंट चमकने लगता है। टिंकरकैड में जो बैटरी की पोलैरिटी बदलने का प्रयोग हमने किया था, उसको यहाँ दोहराते हैं। बैटरी से नेगेटिव तार को डिस्कनेक्ट करें और पॉजिटिव तार को बल्ब के इस टर्मिनल से जोड़ दें। नेगेटिव तार को वहाँ कनेक्ट करें जहाँ पॉजिटिव तार पहले कनेक्टेड था। बल्ब अभी भी जलता है। इस प्रयोग से हम कह सकते हैं कि बैटरी की पोलैरिटी बदलने से बल्ब पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। पिछले एक वीडियो में हमने कहा था, इलेक्ट्रॉनिक्स की एक सरल परिभाषा है, इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करना। इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कंट्रोल करने का एक तरीका है सर्किट में स्विच का प्रयोग। स्विच को समझने के लिए इस ऑन और ऑफ स्विच को अपने सर्किट में जोड़ते हैं। ये करने के लिए बैटरी के पॉजिटिव तार को डिस्कनेक्ट करें और इसे स्विच के एक टर्मिनल से जोड़ें।
फिर एक नया तार लें और इसे स्विच के दूसरे टर्मिनल से कनेक्ट करें। इस तार को बल्ब के एक टर्मिनल से जोड़ दें। बल्ब का दूसरा टर्मिनल बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। इस सर्किट में इलेक्ट्रॉन बैटरी से फ्लो होते हुए स्विच में चले जाते हैं। स्विच के दूसरे टर्मिनल से ये पीला तार बल्ब के एक टर्मिनल से जुड़ा है। बल्ब का दूसरा टर्मिनल बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है। जब हम स्विच को ऑन करते हैं तो बल्ब जलने लगता है और जब हम स्विच को बंद करते हैं तो बल्ब बुझ जाता है। आपको क्या लगता है स्विच के अंदर क्या हो रहा है? वीडियो को पॉज करें और सोचें। याद रखें, अपनी समझ को गहरा करने के लिए गहरा सोचने की क्षमता विकसित करना बहुत ज़रूरी है। इस सर्किट को समझते हैं। बैटरी से इलेक्ट्रॉन स्विच में फ्लो कर रहे हैं। स्विच के अंदर मेटल की दो प्लेट्स हैं। मेटल प्लेट्स तारों की तरह होती है और इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करने देती है। जब हम स्विच को दबाते हैं तो ये मेटालिक प्लेट्स एक दूसरे को छूती हैं और सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने लगते हैं। जब हम स्विच को फिर दबाते हैं, तब ये मेटालिक प्लेट्स अलग हो जाती हैं। इससे सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो रुक जाता है और बल्ब बुझ जाता है। इस सर्किट में हम इस मैकेनिकल स्विच से इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को नियंत्रित कर रहे हैं। यह एक साधारण ऑन ऑफ स्विच है। स्विच अलग अलग प्रकार के होते हैं। उदाहरण के लिए, यह स्विच नियंत्रित करता है कि सर्किट में कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे। ऑन ऑफ स्विच में जब स्विच ऑन था और अंदर लगी मेटालिक प्लेट जुड़ी हुई थी, तब सारे इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे थे। जब स्विच बंद था, ये प्लेट अलग अलग थी और ज़ीरो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे थे। इस दूसरे स्विच में, जिसे वेरिएबल रेजिस्टेंस स्विच कहते हैं, हम यह नियंत्रित कर सकते हैं कि हमारे सर्किट में कितने इलेक्ट्रॉन फ्लो करें। हम एक तार को इस स्विच के मध्य टर्मिनल से जोड़ेंगे और हम दूसरे तार को इस स्विच के दो अन्य टर्मिनल्स में से किसी भी एक से जोड़ेंगे। जब हम स्विच के नॉब को घुमाएँगे तो थोड़े इलेक्ट्रॉन सर्किट में फ्लो करेंगे और बल्ब थोड़ा सा जलेगा। जैसे जैसे हम नॉब को ज़्यादा घुमाएँगे, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन सर्किट में फ्लो करने लगेंगे और बल्ब ज़्यादा तेज जलेगा। ये स्विच पंखे में लगे रेगुलेटर की तरह काम करता है। अब तीसरे प्रकार के स्विच को देखते हैं। इसे टिल्ट स्विच कहते हैं। तारों को वैसे ही कनेक्ट करें जैसे हमने साधारण ऑन ऑफ स्विच में किया था। जब हम इस स्विच को एक तरफ झुकाते हैं तो बल्ब जलने लगता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने लगते हैं और सर्किट पूरा हो जाता है। लेकिन जब हम स्विच को दूसरी तरफ झुकाते हैं तो बल्ब बुझ जाता है। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि यह स्विच कैसे काम करता है? वीडियो को पॉज करें और सोचें कि साधारण ऑन ऑफ स्विच के अंदर मेटालिक प्लेट के साथ क्या हो रहा था, तो इस स्विच में क्या हो रहा होगा?
स्विच के अंदर मेटल की एक छोटी बॉल है। जब स्विच को एक दिशा में झुकाया जाता है तो ये बॉल उस तरफ गिर जाती है। यदि यह वो साइड है जहाँ स्विच के दोनों टर्मिनल्स हैं, तो ये मेटेलिक बॉल टर्मिनल्स को कनेक्ट कर देती है और इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने लगते हैं। जब स्विच को दूसरी दिशा में झुकाया जाता है तो बॉल दूसरी तरफ गिर जाती है और अब दोनों टर्मिनल्स डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। इससे इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह रुक जाता है और बल्ब बुझ जाता है। आई होप ये तीन स्विच कैसे काम करते हैं, इसकी समझ आपको एक सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को कैसे नियंत्रित किया जा सकता है यह समझने में हेल्पफुल रही। एक सर्किट में हम इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को स्विच के बदले सेंसर्स से भी कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे sound sensor, light sensor, temperature sensor, humidity sensor और कई अन्य सेंसर। आप साधारण स्विच के सर्किट्स बनाने का प्रयास करें। जब आप प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तभी इलेक्ट्रॉनिक्स मज़ेदार होती है। अगले वीडियो में मिलते हैं।